और फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि क्या हर व्यक्ति ज्योतिष सीख सकता है। एक्चुअली मेरे पास एक मेरे फ्रेंड है, उन्होंने पूछा, मैडम आप ये जो फ्री में astrology सिखाने का कोर्स खोल रही हैं, इसमें कोई आप हर किसी को ले रही हैं, तो क्या हर कोई astrology सीख सकता है? तो मुझे भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा, ये मेरे भी दिमाग में आया, तो मुझे लगा चलिए इसी पे वीडियो बनाते हैं और देखते हैं कि क्या हर कोई व्यक्ति astrology सीख सकता है, क्या हर कोई व्यक्ति astrologer बन सकता है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन है, can anybody anyone learn astrology? जी हाँ, हर कोई ज्योतिष सीख सकता है। हर व्यक्ति जो सामान्य बुद्धि का है वो ज्योतिष सीख सकता है। ज्योतिष सीखना और ज्योतिष करना दो अलग चीज़ें हैं, ठीक है ना। हर व्यक्ति ज्योतिष सीख सकता है, बट हर व्यक्ति ज्योतिष बन नहीं सकता, ठीक है। ये दोनों ही बहुत ही अलग-अलग चीज़ें हैं, क्योंकि ज्योतिषी बनने के लिए आपको डिवाइन ब्लेसिंग्स चाहिए होती हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ज्योतिषी, ज्योतिष जो है वो divine science, astrology is a divine science, and to be a good astrologer, to be to become a astrologer, you need to be blessed by divine deities, ठीक है। इसलिए हमको जो ब्लेसिंग्स चाहिए होती हैं भगवान की, वो चाहिए होती हैं astrologer बनने के लिए। और वो कैसे मिलती हैं? आपकी कुंडली में कुछ प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस होते हैं, कुछ ग्रहों के इस तरह के योग होते हैं जिनसे कि पता चल जाता है कि आप ज्योतिष बन सकते हैं, आपके ऊपर देवीय कृपा है और आप ज्योतिषी बन सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हम ज्योतिष सीख तो सीख तो सकते हैं, लेकिन बनेंगे या नहीं बनेंगे वो डिपेंड करता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ज्योतिष सीखने के दो लेवल होते हैं, एक तो क्या होता है जनरल, एक होता है एक्सपर्ट। यानी कि आप जनरल नॉलेज ऑफ astrology रख सकते हैं, होनी भी चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में ज्योतिष का उपयोग कम और दुरुपयोग ज़्यादा किया जा रहा है। लोग आपको उल्लू ज़्यादा बना देते हैं, इसलिए सभी को मेरे हिसाब से ज्योतिष का नॉलेज होना चाहिए। मेरे पास अभी एक बंदे आए थे जिनका जिन्होंने मुझे बताया कि उनकी कुंडली में काल सर्प योग है और वो उसका कई उपाय करवा चुके हैं और उसमें वो सत्तर हज़ार रुपये तक खर्च कर चुके हैं। जब मैंने देखा कि उनकी कुंडली का वो योग, उन्होंने मुझे ये भी बताया कि उन्हें उससे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, जिस पर्पज़ के लिए उन्होंने करवाया था ये सब कुछ, उसमें कोई उनको फ़ायदा नहीं हुआ। तो जब मैंने वो योग देखा, मैंने कहा सर आप ये किसके शांत करवा रहे हैं, ये योग तो आपको राजयोग देगा, यही योग, योग आपको एक दिन ऊंचाइयों पर ले जाएगा। तो यह सब चीज़ें हैं जिसके कारण मुझे लगा कि मुझे सभी को ज्योतिष सिखा देनी चाहिए।
तो मैं आपको ये बताई थी कि ज्योतिष हम दो चरणों में सीख सकते हैं, एक है साधारण और एक है एक्सपर्ट। यानी कि एक्सपर्ट बनने के लिए आपको कुछ प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस कुंडली में होना ज़रूरी है, जिनके ज़रिए से पता चलता है कि आपके ऊपर डिवाइन ब्लेसिंग्स है और आप ज्योतिषी बन सकते हैं। और जनरल नॉलेज हर कोई रख सकता है, हर किसी को सीखना चाहिए ज्योतिष, हर कोई सीख सकता है, सामान्य बुद्धि का व्यक्ति हर कोई सीख सकता है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि ज्योतिषी बनने के क्या योग होते हैं, कुंडली में कौन-कौन से ग्रह हैं, भाव हैं जो कि ज्योतिषी बनाने में मदद करते हैं। तो पहला है जुपिटर। जुपिटर क्योंकि ज्ञान का कारक है, हमको पता है, ठीक है। और जु-, जुपिटर गुरु भी है, तो उसकी ब्लेसिंग्स भी चाहिए होती है। गुरु हमारा भाग्य भी होता है, तो उसके बिना आप कुछ नहीं कर सकते। जब तक आपको ज्ञान ही नहीं होगा तो आप ज्योतिषी कैसे बनेंगे, ठीक है। गुरु की ब्लेसिंग्स बहुत ज़रूरी हैं। दूसरा है बुध। बुध आपको पता ही है, बुध आप जो ज्ञान प्राप्त करते हैं उसको किस तरह से यूज़ करना है, ठीक है। ये बुद्धि आपको मरकरी देता है, बुद्धि आपके अंदर होनी चाहिए, नहीं तो आप ज्योतिषी नहीं कर सकते। इसलिए कुंडली में जुपिटर और मरकरी दोनों का ही स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आपका लगन का जो लॉर्ड है वो भी अच्छी स्थिति में होना चाहिए। तीसरा है वीनस। वीनस भी गुरु है, हम जानते हैं। ये जुपिटर जो है वो जो है देवताओं के गुरु थे और बृहस्पति जो है वो राक्षसों के गुरु थे। और जो शुक्र है जो वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, संजीवनी विद्या जो है सिर्फ वही जानते थे, तो इनका भी कुंडली में स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा है सैटर्न। सैटर्न कर्म कारक है, उसके बिना आप कोई भी कर्म नहीं कर सकते, कोई भी कर्म आपका फलदायी नहीं हो सकता, इसलिए सैटर्न का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है मून। मून जो है आपका मन है, ठीक है। मन आपका अच्छा होना चाहिए, पक्का होना चाहिए, आपका स्टेबल होना चाहिए, तभी आप ज्योतिष कर पाएंगे, अच्छे से प्रेडिक्शन कर पाएंगे। केतु है, केतु मेन प्लानिट है। केतु, केतु क्या है? केतु जो है स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड होता है, धर्म से रिलेटेड होता है, और ज्योतिष है वो भी एक धर्म से रिलेटेड विद्या है, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड विद्या है। केतु जो है वो गहन, गहनता मतलब गहन किसी भी चीज़ का गहनता से अध्ययन करना वो केतु के अंतर्गत आता है, इसलिए केतु का आपकी कुंडली में स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब फ्रेंड्स जो भाव है वो कौन-कौन से होते हैं इम्पोर्टेंट ज्योतिषी बनने के लिए। जो फर्स्ट भाव होता है वो बहुत ज़रूरी होता है, वो आपका होता है, पर्सनैलिटी का होता है, आपकी, आपके एटीट्यूड का होता है, ठीक है। तो उसका स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। सेकंड भाव होता है वो वाणी का होता है, आप ज्योतिषी जो भी बोलता है, ठीक है, वो सत्य होना चाहिए, तो वाणी भाव आपका स्ट्रांग होना चाहिए, वाणी भाव का जो लॉर्ड होता है वो स्ट्रांग होना चाहिए। फिर आपका फिफ्थ भाव, फिफ्थ भाव जो है आपका बुद्धि का होता है, ठीक है, तो इसका भी स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो फिफ्थ भाव जो होता है, क्या होता है आपके? संतान का भी कारक होता है, ठीक है? विद्या में भी इसका महत्वपूर्ण स्थान है। एट्थ है जो आपका वो सीक्रेट नॉलेज से रिलेटेड होता है, तो ज्योतिष है वो भी एक सीक्रेट नॉलेज है, तो एट्थ हाउस का भी स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। नाइन्थ हाउस जो है वो आपको पता है धर्म का है, शिक्षा का है, ठीक है, तो इसका भी स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। नाइन्थ हाउस जो होता है आपका हायर नॉलेज का भी होता है, तो नाइन्थ हाउस बहुत इंपॉर्टेंट रखता है astrology के लिए। टेंथ हाउस टेंथ हाउस क्योंकि आपका कर्म स्थान है, कर्म का भाव है, तो उसका भी स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इलेवेंथ भाव इलेवेंथ भाव जो होता है आपके लाभ का होता है, आपके फुलफिलमेंट ऑफ डिज़ायर्स का होता है, तो इसका भी स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि कौन व्यक्ति astrology कर सकता है। फ्रेंड्स हमने बताया कि केतु केतु बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। केतु अगर आपका लगन में है, केतु लगन में हो, सेकंड हाउस में हो, फिफ्थ हाउस में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, एट्थ हाउस में हो, तो भी व्यक्ति अच्छा ज्योतिषी बन सकता है। उसके अलावा अगर जो केतु है वो जुपिटर से अगर लगन में है, जुपिटर से फर्स्ट हाउस में हो, सेकंड हाउस में हो, फिफ्थ हाउस में हो, नाइन्थ हाउस में हो, ठीक है, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, इसके अलावा शनि से भी अगर केतु इन स्थानों पे होता है तो भी व्यक्ति अच्छा ज्योतिषी बन सकता है। इसके अलावा बुध और बृहस्पति का परस्पर संबंध होना चाहिए किसी न किसी रूप में, तभी व्यक्ति क्या है जो अपना नॉलेज है उसको प्रैक्टिकल रूप में अप्लाई कर सकता है। हम जानते हैं कि गुरु ज्ञान का कारक है और जो मरकरी है वो बुद्ध बुद्ध जो है बुद्धि का कारक है, तो इन दोनों का मेल होना बहुत ज़रूरी है। वाणी भाव आपका स्ट्रांग होना चाहिए। वाणी भाव में आपके शुभ ग्रह होने चाहिए, जैसे बुध है, शुक्र है, बृहस्पति है, क्योंकि आप जो भी कहें वो सत्य हो जाए। आपके अंदर इतनी वाणी इतनी आपकी परिपक्व होनी चाहिए कि आप जो कहें वो सफल हो जाए, वो सिद्ध होनी चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पे शुभ ग्रहों का बैठना बहुत ज़रूरी है। शुभ ग्रह भी जो है वो स्ट्रॉन्ग पोजीशन में होने चाहिए। इसके अलावा नाइन्थ हाउस है, नाइन्थ हाउस भी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। नाइन्थ हाउस बृहस्पति की स्थिति हो या फिर जो है गुरु होना चाहिए, जैसे कि वीनस हो, ये भी बहुत स्ट्रांग होते हैं। अगर यहाँ पे बैठ जाए तो भी व्यक्ति अच्छा ज्योतिषी बनने की योग्यता रखता है। सैटर्न जो है, सैटर्न की भी स्थिति स्ट्रांग होनी चाहिए। सैटर्न जैसे आपका लगन में हो, टेंथ हाउस में हो, या फिर आपका जैसे कि सैटर्न जो है सैटर्न है वो आपके टेंथ हाउस से किसी भी तरह से संबंध बनाता है, दृष्टि संबंध बनाता है। इसके अलावा जुपिटर है, जुपिटर सैटर्न में नवम पंचम का अगर जैसे कि संबंध बनता है तो भी व्यक्ति में सफल ज्योतिष बनने के योग होते हैं। जुपिटर और सैटर्न का संबंध ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि जुपिटर से जब सैटर्न का संबंध बनता है तो व्यक्ति इस तरह के प्रोफेशन में आता है कि कि व्यक्ति को सम्मान मिले, सम्मानजनक प्रोफेशन में आता है, आदर सम्मान मिलता है, व्यक्ति का नाम होता है। इसके अलावा मून है, मून आपको पता है मन का कारक है। मून की स्थिति स्ट्रांग होनी चाहिए। मून केतु का संबंध अगर आपकी कुंडली में बनता है, मून सैटर्न केतु, तो ये भी आपको ज्योतिष में ले जाते हैं। मून केतु आपको फार साइटेडनेस देते हैं, मीन दूरदृष्टि भी प्रदान करते हैं, तो इनका योग भी बहुत ज़रूरी होता है। अब ये horoscope है, ये astrologer है, उनका horoscope है। ये देखिए आप यहाँ पे, जैसे कि मैंने बताया केतु की टेंथ हाउस में पोजीशन है, जुपिटर नाइन्थ हाउस में है, वीनस सेकंड हाउस में है, यानी कि इनकी वाणी सिद्ध है। मरकरी जो है थर्ड हाउस में अच्छा माना जाता है। मरकरी यहाँ पे उच्च का है और मरकरी और जुपिटर का यहाँ पे संबंध बनता है, ठीक है। यहाँ पे जुपिटर और सैटर्न का भी संबंध बनता है। तो ये मून और मरकरी भी का संबंध भी अच्छा बन अच्छा माना जाता है ज्योतिष के लिए। तो इस तरह से ये एक अच्छे ज्योतिषी हैं। इसी इसी तरह से आप देखिए ये दूसरा horoscope है। इसमें आप देखिए जुपिटर जो है सेकंड हाउस में है, उच्च के हैं, ठीक है। और केतु का संबंध पंचम भाव से है। मैंने बताया था कि केतु अगर फर्स्ट में हो, सेकंड में हो, फिफ्थ में हो, नाइन्थ में हो, ठीक है, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, तो व्यक्ति अच्छा ज्योतिषी बनता है। यहाँ देखिए मरकरी जो है, वीनस जो है यहाँ पे नाइन्थ हाउस में है। सन और मरकरी जो है व्यक्ति को अच्छा गणितज्ञ भी बनाते हैं। ये व्यक्ति बहुत अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट भी हैं astrologer के साथ, वास्तुशास्त्री भी हैं। मार्स केतु मार्स केतु का संबंध देखिए, ठीक है। इस तरह से इनका मून भी देखिए इलेवेंथ हाउस में है, और जो हमने पहली कुंडली देखी थी उसमें भी मून जो इलेवेंथ हाउस में था। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि केतु केतु है, वीनस है, जुपिटर है, मरकरी है, मून है, सैटर्न है। सैटर्न यहाँ पे टेंथ हाउस में है, ये भी अच्छी स्थिति मानी जाती है। ये सभी जो है एक अच्छे सफल ज्योतिषी बनने के योग होते हैं। मुझे लगता है अब आपका डाउट क्लियर हो गया कि हो गया। जैसे कि आपने पूछा था क्या हर कोई ज्योतिष सीख सकता है? जी हाँ, हर कोई ज्योतिष सीख सकता है। हर सामान्य बुद्धि का व्यक्ति ज्योतिष सीख सकता है, लेकिन ज्योतिष कर सकता वही है जिसके में डिवाइन ब्लेसिंग्स हो, यानी देवी आशीर्वाद हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का इन्फॉर्मेशन मिल जाए टाइम से।